कि html-based font tag html-based font tag generally html5 में support नहीं किया जाता है not supported in html5 html-based font tag was used to specify the default value of font size color and font family for all written within an html document बस्पोंन टाइग मतब एक बेस तयार करता है सभी टेक्स्ट के लिए झितने भी टेक्स लिखेंगे लिए उसके लिए अ मतलब पूरे के पूरे सबके लिए यहां पहर एक basic was deprecated in HTML4 and completely removed from HTML5 so do not use this tag instead of it you can use the CSS to style the document अगर हम लोग HTML5 में कोडिंग कर रहे हैं अभी तो हम लोग basically जो HTML यहां पर सीख रहे हैं वह HTML4 के ही maximum tax है कुछ-कुछ टैग्स हम लोग देखें कि जो यहां पर यूज करें उसको CSS से भी हम लोग अपलाई कर सकते हैं तो यहां पर हम लोग सिंटेक्स देख लेते हैं बेस फॉंट सबसे पहले हम लोग बेस फॉंट लिखेंगे उसमें दो तीन अट्रिब्यूट हम लोग लगाएंगी लिए साइज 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 सब्सक्राइब यहां पर बेस फॉंट लिख सकते हैं अब यहां पर हम लोग देखते हैं कैसे लिखते हैं तो यहां पर हम लोग से स्टार्ट करेंगी फिर उसके बाद यहां पर हम लोग इस हैड के अंदर में हम लोग के अंदर में हम लोग क्या लिखेंगी बेस फॉंट सब्सक्राइब करें अदर में हम लोग को लिखना है जब हैंड के अंदर में हम लोग लिखेंगे तभी यह काम करेगा अदरवाइस नहीं करेगा तो फिर हम लोग यहां स्टार्ट करते हैं बॉड़ी और यहां पर हैडिंग टैग हमने लगाया एच्टू एग्जामपल और यहां पर फिर उसके बाद हमने यहां पर दिया पी बेस फॉंट टैग इस नौट सपोर्टेट इन एक्टेमिल यहां पर चैक्स लिखा हुआ इस बॉड़ी के अंदर यह टेक्स पैसा अना चाहिए था उसका ब्लू होना चाहिए जो है फाइव होना चाहिए फेस जो है और एरियल होना चाहिए फॉन्ट जो है उसका कि यह लगा उसको करेंगे रंकर देंके समय हम लोगो टैक्स थो दिखेगा लेकिन उसमें को भी फॉन टिंट हम लोगों को नहीं देखने के लिए मिलेगा तो इस केस्थ में हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग यूज करेंगे CSS मतलब कैस्केडिंग स्टाइल शीट हम यहां पर यूज करेंगे तो अब हम लोग यहां पर बेस फॉंट लगाये जरूर है लेकिन वर्क नहीं करेगा ठीक है अब वह कैसे वर्क करा सकते हैं वह हम लोग आगे देखते हैं कि अब तो सबसे पहले हम लोग इसको रन करके एक बार देखते हैं कि सही में यह काम कर रहा है नहीं कर देख सकते हैं कि प्रोग्राम को मैंने यहां पर रन किया है और यहां पर जो हमारा आउट्पुट है वह सही से नहीं आया मतलब जो फॉंट की वज़े से वह हम लोग यहां पर देखने के लिए नहीं मिल रहा है तो उसके हम लोग यहां पर क्या करेंगे हम लोग अप्लाइब करेंगे कि यहां पर हम लोग यह करेंगे और हम लोग लिए और पी के लिए कुछ करेंगे कुछ साइज देखते हैं वहां पर हम लोग कैसे कर सकते हैं तो यहां पर हमने क्या है बेस्ट को हटा दिया है तो फिर से बता रहा हूं हमने लिखा है फिर उसकी बाद हमने टैग यूज के को चेंज करना है कलर चेंज करना है तो यह सब के लिए चोटे-चोटे स्टाइल होते हैं तो यहां पर हमने इस पैरेग्राफ टैक के लिए हमने यहां तो हम लोग लिखेंगे उसके बाद ब्रैकेट हम लोग लगाएंगे ब्रैकेट लगाएंगे उसके बाद हम लोग यहां और कोलन देखें हैं लोग लिखनेंगी पॉंड का साइज 20 पी एक्स जो भी यहां पर साइज रहे हो पिक्सल में होगा लिखेंगे पिर लिखेंगे कलर सी ओ लो और नहीं होगा पर इहां पर दिया हुआ हम लोग लिख सकते हैं अगर हमें एक्सक्ट का नाम पता है तो हम लोग लिख सकते हैं अथे हुआ इस लगान के अंदर लोग लगा है स्टाइल्डक हमेशा और तो मैं सेम इसको कॉपी करता हूं और हम लोग अपने प्रोग्राम में चलेंगे और वहां पर उसको पेस्ट करेंगे और यहां से बेस्ट जो यहां पर दिया हुआ है इसको मैं हटा दूँगा और यहां पर मैं और यहां पर किसके लिए हमने अप्लाई किया है तो यह पी जो है मतलब पैराग्राफ टैक के लिए हमने यहां पर साइस के फॉंट साइस इकवल टुवंटी पिक्सल्स फिर साथ कलर इकवल टू यह हमने कलर दे दिया है और फॉंट फैमली जो है वह हमने लिए हल्वेटिका यह जहां जहां हम लोग पैराग्राफ टैग यूज करेंगे सभी में अप्लाई होगा अब मैं इसको सेव कर दे हम लोग देख सकते हैं कि यहां पर जो हैलवेटिका में आ गया है और जो कलर भी है वह ब्लू टैपका हो गया अगया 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 तो इस प्रकार से हम लोग यहां पर है कि यूज कर सकते हैं मत्व जो हमारा हुं यहां ठेक्स को स्टाइल कर सकते हैं क्योंकि यहां पर बेशवांस वह वर् accents नहीं करता हैmother 5 जो पर भी टे यहां पर्स्टाइल वह हम लोग हुश कर सकते हैं जिसके तुरूं लो'll go यहां पर सेम्रेजल्ट मिलेगा तो यहां पर पी एक्स लिखे ना लिखे कोई मतलब नहीं रहता तो जो भी यहां पर देंगे वह पिक्सल में होगा तो जिस प्रकार का उसके अकॉर्डिगे डिस्प्ले होगा तो तो वहां पर और चोटा दिखे गए तो जो यहां पर स्टाइल होता है वह उसी क्या अकॉर्डिंग सेट होता है कि अगर में इसको हंड्रेट परसंट व्यूम में करूं कि तो एक्ट्वल में यह जो फॉन्ट है वह इपना दिखेगा हम लोग और कलर भी हम लोग यहां पर चेंज कर सकते हम लोग चाहे तो हैक्स कोड में भी हम लोग देख सकते हैं है कैसे हम लोग देखेंगे लाइक यहां पर मैं लिखता हूं कलर कि कर कि कर हम लोग यहां पर देखें हैं यह कलर पिकर है हमारा और यहां से कोई भी कलर हम लोग ले लेंगे जैसे कि मैं ग्रीन कलर लेना चाहता हूं यह सब्सक्राइब को मैं यहां से कॉपी करूंगा और ब्लू की जगे पर पेश्ट कर दूँगा और वापस इस कि तो कापी अच्छा कलर हम लोग को यहां से कलर पिकर से भी मिल जाता है और और डार्क टार कलर लेंगे हम लोग कालर को चेंज कर सकते हैं कि थोड़ा सा डार को गया अगर हम लोगों रेड में चाहिए और निशी कैसा भी हम लोग यहां से कलर ले सकते हैं तो कैसा भी कलर यहां से हम लोग यहां पर कर सकते हैं वह इस हो नहीं आएगा कि यहां तो इस टैप का हम लोगों यहां पर मिल गया अगर मैं चाहता हूं कि एक्जाम्पल ऑफ बेस्पॉंट टैग भी जो है वह कैसा है कि ऐसी कोई कलर मैं तो मैं क्या करूंगा सेम कॉपी कर लूँगा और यहां पर देंगा एच्टू अच्छा से लिए थोड़ा रहा रॉयल ब्लू इसका है यहां से कॉपी कर लेंगे और इस एच्टू में प्रेश्ट करेंगे और यहां पर आकर रिफ्रेश्ट करेंगे तो पुछ इस परकार का यहां पर इस परकार से चैंज कर सकते हैं तो बढ़ाना है तो बढ़ा दे सकते हैं से 25 ले लो और बढ़ जाएगा तो इस परकार से हम क्या कर सकते हैं पॉंट और चेंज कर सकते हैं जिस मतलब यहां पर जो इस होते हैं उसके लिए जन्रली हम लोग करते हैं क्योंकि हम लोग को इसी एरिया में ही क्या करना है को इसी एरिया में हम लोग को फॉंट को दिस्पले करना होता है मतलब फॉंट को दिस्पले करना में इस फॉंट का कलर और फैंबली और साइज तीनों चीज़ तो हम लोग यहां पर हैड टैक के अंदर में यह स्टाइल डिफाइन कि यह जैसा बेस फॉंट आगे से वैसे ही वर्क कर क्योंकि बेस फॉंट जो है वह है वह एस्टीमेल में सपोर्ट नहीं करता तो इसलिए यहां पर हम लोग का यूज किये हुए है तो सी एसस के तो भी हम लोगा डिफ्रेंट डिफ्रेंट टैक्स के लिए हम लोग इस टैप की स्टाइल लगा सकते हैं html font tag not supported in html html font tag is used to define the font style for the next contain within within it it defines the font size color and face of the text in an html document तो फॉन टैक्व हम लोग किसे यूज करते हैं थाकि हम लोग फॉन साइस लेकिन हम लोग इसको particular कहां पर अप्लाई करते हैं बॉड़ी टैक्क के अंदर अप्लाई करते हैं तो यहां पर लिखेंगे फॉन उसके अंदर हम लोग दे सकते हैं जो जोग फॉनफ प्लूट करके कर सकते हैं बीच में हम लोग यहां पर तो यहां पर हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग इस तो यूज कर सकते हैं यहां पर हम लोग लिखेंगे स्टीमल और यहां पर लिखने हैड टाइटल हैड को क्लोस कर दिये क्योंकि हैड में हमें कुछ भी नहीं लिखना है फिर उसकी बाद है हम लोग बॉडी टैग में घंडर मैं अप्लाई किया इसको लोग ने पैरर ग्राफ टैक कें अंदर में आप्लाई किये यह लोग बॉड़ी के अंदर में किसी दूसरे टैक के अंदर में कर सकते हुए तो धैरेक्ट भी हम लोग कर सकते हैं पोई भी लोग आखे लिखना चाहे तो परग्राफ टैक के अंदर लिखते हैं तो हम लोग परग्राफ टैक के अंदर में फॉर्ण को अप्लाई करेंगे हमें इस कंटेंट पर अप्लाई करना है तो हमें इस कंटेंट को फॉर्ण टैक के बीच में रखना पड़ेगा तो फॉन टेग हमने यहां पर स्टार्ट किया कलर हमने देदिया ब्लू और यहां पर यह ओपनिंग टैग हुआ फिर उसके बद आया हमारा फिर उसके लाज नहीं दिया इसका मतलब जो भी डिपॉल्ट टेस होगा सब्सक्राइब का यहां प्याँ यहां ब्लू को तो होता है वो टाइम नहीं रोमन होता है तो हमने इस फॉन को यहां कलोज कर दिया है और लाश्व ने क्या किया इस पैरग्राफ को भी कर दिए फिर उसके बाद एक और हमने यहां पर यहां पर यहां पर हम लोग साइस चेंज किया और यहां पर हम लोग क्या किये फेस चेंज किये तो लाज में हम लोग अगर हम लोग देखे तो हम लोग कुछ इस प्रकार से मिलना चाहिए कि अपने जो अभी हम लोग वैब ब्राउजर यूज करता है या नहीं करता है तो मैं इसको कॉपी करूंगा से मैं अपी कर दोंगा और हम लोग अपने पोर्म जाके इसको पेश्ट करेंगे और है और मैं एक न्यू डॉक्यमेंट रहता हूं और इसको सेव करूंगा कि पॉंट टैक डॉट ह्टी एंवल से ठीक है और यहां पर मैं इसको ओपन करने के लिए फॉन्ट कि यहां पर हम लोग देख सकते हैं कि जो फॉंट है वो अलग अलग यहां पर हम लोग को दिखता है तो सबसे पहला यह परग्राफ यहां पर इस नौर्मल टैक्ट गंट त्टेस्ट टेस्ट विदाउट टेंट टेट्ट पीड वाला प्लू प्लू अपर लू डिये ता हूं यहां पर ब्लू और एक चित नॉर्मल साय जान डीपॉल्ट केस ठीक है डिपॉल्ट लूर है तीजिए इसका मतलब नहीं रोमन में यहां पर आ पर कलर जो है वह ब्लू में शो रहे तो इसके बाद फॉंड ऐकल तो इसका साइज जो है वो फाइव एक लर ग्रीन तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर तो इस टैप से यहां पर कुछ-कुछ यहां पर हम लोग यूज कर सकते हैं अगर वर्क नहीं करता तो हम लोग का यहां पर सीएसे अप्लाई करते हैं तो यह सारी सारी